दूसरा विलोपनविदी समीकर्णों को हल करने के एक अन्य तरीके में कभी समीकर्णों को जोड कर तो कभी घटा कर उसे एक चरके समीकर्णों के रूप में बदलने से हमें हल मिल जाता है आईए इसके कुछ उधारन देखें उधारन 10 रीचा और नैना के पास कुछ टाफिया है जब रीचा नैना को 30 टाफिया देती है तब नैना के पास रीचा से दुगनी टाफिया हो जाती है परन्तु जब नैना अपनी टाफियो में से 10 टाफिया रीचा को देती है तब रिचा के पास नैना से तीन गुनी टाफिया हो जाती है बताइए उन दोनों के पास कितनी टाफिया है हल, माना कि रिचा के पास टाफियों की संख्या X है नैना के पास टाफियों की संख्या Y जब रिचा तीस टाफिया नैना को देती है तब रिचा के पास टाफियों की संख्या X रिन 30 तथा नेना के पास टाफियों की संख्या बराबर वायधन 30 प्रश्न अनुसार दो को हम रिचा के पास जो टाफियों की संख्या X रिन 30 से गुणा करेंगे बराबर वायधन 30 यह जो है टाफिया वाइधन 30 नैना के पास टाफियों की संख्या है अब यहां हम जब कोश्टक को खोलेंगे तो 2X रिण 2 गुणी तैक्स 2X रिण 2 को जब 30 से गुणा करें तो 60 बराबर वाइधन 30 या इसको हम लिख सकते हैं 2X य का पक्षांतर करेंगे बायपक्ष में तो रिण y बराबर 30 रिण 60 का पक्षांतर करेंगे तो धन 60 इस तरह से हमें प्राप्तवा 2X रिण y बराबर 90 यह हमारा समीकरण 1 है परन्तु जब नैना रिचा को 10 टाफिया देती है तब रिचा के पास टाफियो की संख्या बराबर X धन 10 नैना के पास टाफियो की संख्या बराबर वायरिण 10 तब प्रश्ण अनुसार X धन 10 यहां पर अभी रिचा के पास टाफियो की है बराबर तीन गुना हम गुना करेंगे नैना के पास टाफियो की संख्या जो की है वायरिण 10 कोस्टक को जब हम खोलेंगे तो हमें तीन वायरिण 30 प्राप्त होंगा और इसके बाद वाय का पक्षांतर हम दाएं से बाय की और करेंगे X तीन वायरिण 3 य हो जाएंगा बराबर रिण 30 और धन 10 का पक्षांतर करेंगे दाएपक्ष में तो रिन 10 या X रिन 3Y बराबर रिन 40 जो कि हमारा समीकरण X रिन 3Y बराबर रिन 40 समीकरण 2 है अब 2X रिन Y बराबर 90 यह हमारा समीकरण Vot 2 में X रिन 3Y बराबर रिन 40 यह हमारा समीकरण 2 है क्या समीकरण 1 वत 2 में X या Y के गुड़ानक समान है नहीं X या Y के गुड़ानक समान नहीं है तब क्या समीकरण 1 में 2 को घटाने पर या जोड ने पर X या Y निरस्त हो पाते है X या Y के गुणांग समान कर दिये जाए तो संभाव है कि समीकरण 1 में 2 को घटाने या जूणने पर X या Y निरस्त हो गए हम गुणांग समान करने के लिए समीकरण 2 के दोनों पक्षों में समीकरण 1 के x के गुणांग 2 से गुणा करते हैं समीकरण 2 में दोनों पक्षों में 2 से गुणा करने के लिए 2x रिन 3y बराबर रिन 40 गुणा 2 बराबर कुष्टा को जब हम खोलेंगे तो 2x रिन 2 तिया 6y बराबर रिन 80 तो 2x रिन 6y बराबर रिन 80 यह हमारा समीकरण 3 है समीकरण 1 में समीकरण 3 को घटाने पर आगे देखते हैं बराबर 2x रिन y रिन कोष्टक में 2x रिन 6y बराबर 90 रिन कोष्टक में रिन 80 यह 2x रिन y रिन 2x धन 6y बराबर 90 रिन 8 यह 6y रिन 2x यहां कट जाएंगा और 6y में से रिन y हुआ तो 5y बराबर 170 यह y बराबर 170 बटा 5 यह y बराबर 34 y कमान समी करण 1 में रखने पर समी करण 1 हमारा जो है वो 2x रिन y बराबर 90 समी करण 1 में y कमान 34 रखने पर 2x रिन 34 बराबर 90 बराबर 2x बराबर 90 रिन 34 का पक्षानता धन 34 यह 2x बराबर 124 बराबर x बराबर 124 बटा 2 यह x बराबर 62 तो इस तरह से इस पश्टता रिचा के पास 62 तथा नेना के पास 34 टाफिया है यह इस प्रश्न का हल होगा